अगर आप बचपन से ही हिला रहे हो, हिला हिला कर अपना सारा वीर्य झाड़ चुके हो, शरीर बिल्कुल दुबला पतला कमज़ोर हो चुका है, आपका शरीर बिल्कुल खोखला हो चुका है, अपने अपनी शरीर की ताकत खो दी, अपनी मर्दाना ताकत खो दी, अपनी संभोग करने की टाइमिंग बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है, तो आप इस अद्भुत पावरफुल औषधि का उपयोग करके अपनी खोई हुई ताकत और खोई हुई मर्दाना ताकत वापस पा सकते हैं। आपके शरीर में सांड जैसी ताकत आ जाएगी और घोड़े जैसी संभोग करने की ताकत आएगी इस अद्भुत औषधि का उपयोग करने से। और आपके शरीर में आई हुई कमजोरी, आई हुई थकान बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। अगर आप थोड़ा सा देर संभोग ही कर पाते हैं, डालते ही आपका वीर्य झड़ जाता है या आपकी संभोग करने की टाइमिंग बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है, तो आप इसका उपयोग करके अपनी संभोग करने की टाइमिंग को बढ़ा सकते हैं। लगातार चार से पाँच घंटे ठुकाई करते रहेंगे, ठोक ठोक कर बीबी का सारा पानी झाड़ देंगे, चीखें निकालेगी बीबी पूरी रात। अगर आपने बचपन से ही हिलाया है या आपने कभी ना कभी अगर हिलाया है यानी हस्तमैथुन किया है, तो यह औषधि आपके लिए है। Welcome दोस्तों, आपका हमारे नए वीडियो में स्वागत है। जिन लोगों ने हस्तमैथुन किया है या बचपन की की गई गलतियों को सुधारना चाहते हैं, शरीर में दुबला पतलापन है, कमजोरी है, थकान है, तो इसका उपयोग करके आपकी थकान, आपकी कमजोरी को दूर करेगा। तो ध्यान से देख लो और पहचान लो। चलिए फ्रेंड्स, ध्यान से देख लो और पहचान लो। इस अद्भुत औषधि का नाम है mahua ka fal. mahua ka fal आपने देखा ही होगा, यह mahua के बीज हैं। तो चलिए इस अद्भुत औषधि के बारे में जानें। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दें ताकि अगली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो ध्यान से देख लो और पहचान लो, यह mahua ka fal है। आप अच्छी तरीके से ध्यान से देख लो और पहचान लो। इसे पकना कहते हैं। यह पकने के बाद बहुत ही ज़्यादा मीठा होता है और इसके अंदर से आप देख लीजिए, इस प्रकार के इसके बीज देखने को मिलेंगे आपको। यह mahua के बीज नहीं दोस्तों, ताकत का खजाना है आपके शरीर के लिए। तो सबसे पहले आपको इस mahua के इस पकने को खा जाना है। यह मीठा फल है, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होता है और आपको इसके बीजों को इकट्ठा कर लेना है। अगर आपके आसपास यह mahua ka fal नहीं है तो आपको mahua के बीज आयुर्वेदिक स्टोर पर, हकीम की दुकान पर, वैद्य की दुकान पर आपको आसानी से मिल जाएगा। आपको लेना है सौ ग्राम की मात्रा में इस mahua के बीजों को। इस mahua के बीजों को लें और इसे आपको अच्छी तरीके से सुखाकर, इसे आपको सुखाने के बाद आपको इसे फोड़ना है। फोड़ने के बाद आपको इसके ऊपर का छिलका निकाल देना है और सिर्फ आपको इसके अंदर की गिरी को लेना है। गिरी को आपको कूटकर पीसकर इसका चूर्ण तैयार कर लें। सौ ग्राम की मात्रा में आप इसके चूर्ण को तैयार कर लें। और आपको लेनी है दोस्तों सफ़ेद मुसली। सफ़ेद मुसली सौ ग्राम की मात्रा में और इस mahua के बीज का चूर्ण सौ ग्राम की मात्रा में, दोनों मिक्स कर लें चूर्ण बनाकर। और तीसरी चीज़ चाहिए आपको बबूल के गोंद। बबूल के गोंद आप बबूल के पेड़ से भी निकाल सकते हैं, वरना आप आयुर्वेदिक स्टोर से, आपको हकीम की दुकान से, वैद्य की दुकान से, आप कहीं से भी बबूल के गोंद ले सकते हैं सौ ग्राम की मात्रा में। आपको पहले सौ ग्राम की मात्रा में बबूल के गोंद को गलाना है, कढ़ाई में डालकर गर्म करें। जब वह पिघल जाए तब आपको उसमें इस mahua के पाउडर को मिलाएं, mahua के चूर्ण को और सफ़ेद मुसली के चूर्ण को मिलाकर उसमें अच्छी तरीके से मिक्स करें। मिक्स करने के बाद आपको मटर के दाने के बराबर छोटी-छोटी गोलियां बना लेनी है और सुबह शाम दोनों टाइम दूध के साथ पाँच-पाँच गोलियां सेवन करें। मात्र पाँच दिनों तक सेवन कर लो, आपका शरीर बिल्कुल सांड जैसा ताकतवर और घोड़े जैसी मर्दाना ताकत आपके अंदर आ जाएगी। बीबी की टांगे उठा उठा कर ठोकोगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको यह छोटी सी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दें ताकि अगली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। मिलते हैं फ्रेंड्स एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड।